Hello everyone, welcome back to my channel. So आज मैं आपके साथ एक न्यू प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ, जो कि है Sofa cover, जो कि आजकल स्लिप Sofa cover चल रहे हैं। तो मैंने अपने, मैं अपने एक्चुअली सोफ़े के सोफ़े के फैब्रिक से ना बहुत बोर हो गई तो थोड़ा सा मुझे कुछ नया लुक देना था तो वही मैंने Flipkart से ऑर्डर किया है। तो इसके प्राइस वगैरह, फैब्रिक वगैरह के बारे में सब में बात करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए, ये अनबॉक्स कर रही है, सबसे थ्री सीटर वाला Sofa cover है, जिसके साथ मुझे टू कुशन कवर भी मिले हैं, राइट। तो ये कुशन कवर का साइज़ 40 बाई 40 सेंटीमीटर है। तो ये ये बिग वाला Sofa cover है, आप जैसे कि देख पा रहे हैं। फैब्रिक बहुत अच्छा है। फैब्रिक, अगर मैं फैब्रिक की बात करूँ तो फैब्रिक इसका वेलवेट है एंड अच्छा भी है, अच्छे वाला वेलवेट है, मतलब जो थोड़ा सा लाइट वेट वाले होते हैं ना, वो वाला है। नीचे इलास्टिक दे, दे रखी है ताकि अच्छे से आप अगर जब इसको सोफ़े को Sofa cover को पहनाएँगे तो इलास्टिक जो है नीचे से अच्छे से टक हो जाएगी, जिसके कारण वो बार बार निकलेगी नहीं, है ना, थोड़ा सा एडजस्टमेंट देने के लिए। तो जैसे कि आप देख पा रहे ये है फैब्रिक एंड मैंने कलर चूज़ किया है इसका ब्राउन। इसमें और भी कलर्स अवेलेबल हैं जैसे grey, maroon and pink, purple. तो आप जाके देख सकते हैं Flipkart पे। मैं इसका प्रोडक्ट का लिंक दे दे दूँगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो यहाँ पर अब हम सिंगल सीटर वाले सोफ़ा निकालें, जिसके साथ भी मुझे वन कुशन कवर भी मिला है। मीन्स मुझे टोटल फोर कुशन कवर मिले हैं and one three seater sofa cover and two two seat one seater sofa cover. <laughs> And इसके साथ ये I don't know इसको क्या बोलते हैं, इस वो थोड़ा सा ना फिटिंग देने के लिए तो साइड में आपको टक करना पड़ता है, तो उसकी वजह से आपको फाइव फाइव सभी में दे रखा है, आ, मतलब वन सीटर के साथ, सिंगल सीटर के साथ एंड एंड थ्री सीटर के साथ, सभी के साथ दिया हुआ, ताकि वो एकदम से फिनिशिंग तभी आएगी। क्योंकि देखिए इन्होंने एक जनरल मेजरमेंट के अकॉर्डिंग Sofa cover बनाया है, फिनिशिंग इसी से आएगी। ये जो हुप्स दे रखे हैं, ये क्या बोलते हैं इसको I don't know. तो ये अब ये दूसरा वाला सिंगल सीटर Sofa cover है, जिसके साथ जैसे कि मैंने बताया कि एक कुशन कवर एंड ए कवर्स मिला है इसके साथ। एंड ये दे ये जो आई थिंक ये थर्माकोल के हुप्स हैं, ये क्या है <laughs> I don't know. तो बस यही है। और इसमें <clears throat> मैंने इस टाइम तो चेक नहीं किया, जब हम इसको हम पहनाने लगे तो हमें पता नहीं लग रहा था कौन सा फ्रंट है कौन सा बैक साइड है, तो हम बहुत कंफ्यूज हो रहे थे। तो फिर मैंने ज़रा लेबल चेक किया, जो मैं आपको आगे वाले वीडियो में दिखाऊंगी। जब मैंने लेबल चेक किया तो वहाँ पे मेंशन कर, किया हुआ है this is front front and this is back side, okay. तो ये सब पहनाने के बाद आपको ये जो ये रोप सी दे रखी ना, इसके आपको टाई करके रखना ताकि सोफ़ा बैठे उठे तो वो ऊपर से निकले नहीं। तो ये देख रहे ये मेरे सोफ़ा <laughs> ये इसका बिफोर है, ये इस तरह से है। देखिए फैब्रिक बहुत गंदा हो गया था तो हमने सोचा कि चलो कुछ नया लुक देते हैं सोफ़े को। एंड ये देखिए अब हमने कि मैंने सिंगल, सबसे पहले हमने सिंगल सीटर को हमने एडजस्ट किया, सिंगल सीटर को बनाया है। तो ठीक है, थोड़ा सा हमें मतलब कि थोड़ा सा दिक्कत आ रही थी क्योंकि ना अब एक सोफ़ा होता है, एक उसका डिज़ाइन साइज़ साइज़ तो चलो नहीं, डिज़ाइन थोड़ा सा अलग अलग होता है ना, थोड़ा सा हैंड का अलग होता है, तो फिर वही है तो, लेकिन ठीक लग रहा था। तो ये देखिए ये इसका फ्रंट साइड है, आपको मेंशन दिया हो, मेंशन किया होगा, and this is back side, ये देखिए अगर आप देख पा रहे हैं तो। ये देखिए ये मेरा लुक है पूरा, मैंने जब एडजस्ट करने के बाद पूरा हमने टकिंग वगैरह अच्छे से करने के बाद ये पूरा लुक आ रहा है, आप देख पा रहे हैं। मैं इस प्रोडक्ट को थ्री एंड हाफ दूंगी। आ, कुछ मुझे चीज़ें मिसिंग लगी, थोड़ा सा वो होंगी वो होंगी अगर आप, क्योंकि आप प्रॉपर मेज़रमेंट के से नहीं बना रहे ना, तो इन्होंने जनरल मेज़रमेंट से बनाया है तो होगा, लेकिन ठीक है। बट मैं प्रोडक्ट को रख रही हूँ and I am going, I am not going to return it. So ये मेरा रिव्यू था कि हाँ आप भी चाहें, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऑनलाइन सर्च किया था कि मुझे कुछ मिल जाए, कि मुझे रिव्यू मिल जाए, बट ऐसा कुछ मिल नहीं रहा था कि मैं देख सकूँ कि कैसा मंगाऊँ कि ना मंगाऊँ। तो मैंने सोचा मुझे आपके लिए शूट ज़रूर करना चाहिए। अगर जो भी स्लिप कवर मंगाना चाहते हैं तो मस्ट ट्राई है, आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर इनकी डायमेंशंस की बात की जाए तो डायमेंशन थ्री सीटर का वन एटी फाइव सेंटीमीटर बोला गया था। ब, मुझे अपने सोफ़े के मेज़रमेंट तो नहीं पता, लेकिन आप देख के मतलब थोड़ा सा एस्टिमेट लगा सकते हैं। तो मेरा थ्री सीटर अच्छा मतलब कि अच्छे से टकिंग हो गई है, इसके मतलब कि आ गया है। एंड उन्होंने बोला था कि स्ट्रेचेबल फैब्रिक स्ट्रेचेबल बहुत होगा, बट बहुत स्ट्रेचेबल नहीं है, बहुत ही लाइट स्ट्रेचेबल है। तो आप अगर सोचो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो जाएगा तो नहीं, स्ट्रेच नहीं होगा। तो आपको आपके सोफ़े के पहले डायमेंशंस एंड then product के डायमेंशन आप कंपेयर करके फिर, फिर ही आप बाय करना। एंड कैसा लगा मेरा नया वीडियो और मेरा सोफ़े का नया लुक कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। And if you like my video please subscribe to my channel and like and share my video as well. Thank you for watching.